studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, studyiq देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। रॉ के आर एन डब्ल्यू के इतिहास में दो सबसे बड़ी घटनाएं हुई जब सी आई ए ने रॉ के अंदर घुसपैठ की और इंटरनल इन्फॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए रॉ के दो बड़े ऑफिसर्स को अपने साथ में ले लिया था। इस घटना के बाद, इन दोनों घटनाओं के बाद दोनों एजेंसीज के बीच में कई दिनों तक टसल भी चलता रहा, आपसी मतभेद भी हुए। ये दोनों अधिकारी थे रविंद्र सिंह और के वी उन्नीकृष्णन। इन दोनों के बारे में ही आपको डिटेल्ड वीडियोज़ में, दो वीडियोज़ में हमने आपको बता दिया है, पूरी डिस्क्रिप्शन में आप उनकी लिंक्स देख सकते हैं, उन वीडियोज़ को भी देख सकते हैं। इन दो केसेस में हुआ क्या था कि के वी उन्नीकृष्णन एक आईपीएस ऑफिसर थे, हनी ट्रैप में उनको सी आई ए ने फंसाया था। उस समय वो रॉ के डेप्यूटी इंस्पेक्टर जनरल हुआ करते थे रॉ के अंदर मद्रास में। तो यहाँ पे इनको सी आई ए ने फंसाया था हनी ट्रैप में, और इसके बाद 1987 में उन्हें गिरफ्तार भी किया गया था जब इस बात का खुलासा हुआ था। दूसरे थे रविंद्र सिंह, जो कि उस समय रॉ में ज्वाइंट सेक्रेटरी हुआ करते थे जब वो सी आई ए के साथ काम करने लगे थे। लेकिन जैसे ही रॉ ने इनकी छानबीन करना शुरू की थी, इनके ऊपर सर्वेलेंस करना शुरू किया था, तो रविंद्र सिंह को जब यहाँ से इसकी भनक लगी तो वो यहाँ से सी आई ए की मदद से अमेरिका चले गए थे, यूएस चले गए थे और वहाँ पे जाके रहने लगे थे। लेकिन बाद में वहाँ पे जाके उनके साथ, उनके साथ क्या हुआ ये आप उस वीडियो में पूरा जान सकते हैं। ये दो घटनाएं थी, लेकिन इन दो घटनाओं में इन दोनों सीनियर ऑफिसर्स को रॉ ने बर्खास्त कर दिया था। इसके बावजूद कई आगे आने वाले सालों तक ऐसे कई ऑफिसर्स रॉ के निकल के सामने आते रहे जो रहस्यमय तरीके से कहा जाए कि गायब हो गए, और एक तरह से उनके गायब होने में, एक तरह से उनको भारत से निकाल के अपने देश में लाने में सी आई ए का एक बहुत बड़ा रोल रहा था। सी आई ए को सीधे तौर पर शामिल पाया गया था। ऐसे कई सारे ऐसे केसेस सा-, सामने आए जब हमारे देश की Khufiya एजेंसीज के जो हमारे ऑफिसर्स थे वो Khufiya तरीके से गायब हो गए। और बड़ी बात इसमें ये थी कि ये जितने भी ऑफिसर, ऑफिसर जो गायब हुए थे ये उस समय किसी ना किसी बड़े सेंसिटिव टास्क पे थे या किसी बड़ी पोजीशन पे थे। तो आखिर कैसे सी आई ए ने इन ऑफिसर्स को अपने साथ शामिल किया और कहाँ पे ये ऑफिसर्स गायब हो गए, ये सब आज आपको बताने वाले हैं। साथ में इसमें भारत सरकार ने क्या किया, क्या एक्शंस उनके ऊपर लिए गए, क्या उन्हें एक्स्ट्राडिशन करने के लिए उनके ऊपर कुछ इस तरह का एक्शन लिया गया या क्या, क्या कुछ किया गया यहाँ पे हमारी सरकार की तरफ से, ये सब आज आपको बताने वाले इस वीडियो में। ये सब कुछ आपके GS4 के एथिक्स के पेपर के लिए भी खासतौर पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कई सारी आपको इन केसेस में ऐसी चीज़ें पता चलेंगी जो आपको जो केस स्टडीज़ यूपीएससी पूछता है उसके लिए भी बहुत ज़्यादा मदद करेंगी। ये सारी जानकारी जो है वो फॉर्मर RAW ऑफिसर आर के यादव ने अपनी किताब मिशन आर एन डब्ल्यू में लिख रखी है। यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और आपको ये सारे केसेस सुनकर बहुत ज़्यादा हैरानी भी होगी और आपको सुनना इनको बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। तो शुरुआत करते हैं आज का एपिसोड। पहले ऑफिसर थे सिकंदर लाल मलिक। सिकंदर लाल मलिक का रॉ में अचानक काम करते करते अमेरिका चले जाना, ये रॉ के इतिहास का मोस्ट सेंसिटिव केसेस में से एक गिना जाता है। 1958 में जब आर एन काव आई बी में थे, उस समय तक रॉ का क्योंकि गठन नहीं हुआ था, जब वो आईबी में थे उस समय सिकंदर मलिक को आर एन काओ के पर्सनल असिस्टेंट के तौर पर रखा गया था। लेकिन यहाँ से जब 1968 में, जब सितंबर 1968 में पीएम इंदिरा गांधी के इनिशिएटिव के साथ में रॉ का गठन किया जाता है, रॉ को बनाया जाता है और आर एन काओ बनते हैं उसके पहले चीफ, तो यहाँ पे सिकंदर लाल मलिक को आईबी से रॉ में ट्रांसफ़र कर लिया गया था और as a personal secretary of R N Kao, R N Kao के पर्सनल सेक्रेटरी के तौर पर इनको यहाँ पे रख लिया गया था। लेकिन अब क्योंकि शुरुआती दिनों में रॉ के आर एन काओ क्योंकि उसके चीफ हुआ करते थे, ये उनके पर्सनल सेक्रेटरी हुआ करते थे, तो इनका व्यवहार बताया जाता है सिकंदर लाल मलिक का कि बहुत ज़्यादा एरोगेंट था, बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक थे, लोगों के साथ में अच्छे से बातचीत नहीं करते थे और इसकी वजह से जो कई सीनियर बड़े अधिकारी थे रॉ के अंदर उस समय, वो इन्हें बहुत ज़्यादा इस तरह से देखते थे कि ये जो शख्स है, ये अधिकारी जो है वो बहुत ज़्यादा एरोगेंट है और इनका रवैया काम करने का तरीका जो था वो भी पसंद उन लोगों को नहीं आता था। कई बार ऐसा देखा गया कि ये बहुत ही ज़्यादा इनडिसिप्लिन दिखे रॉ के अंदर और साथ में इनके कलीग्स के साथ सामने भी जो इनका नाम था वो बहुत ज़्यादा ख़राब होता गया दिन पे दिन। मलिक का नाम लगातार ख़राब हो रहा था, वो इनडिसिप्लिन दिखा रहे थे रॉ के अंदर, लेकिन कभी उनके ऊपर एक्शन नहीं लिया गया क्योंकि ये बताया जाता है कि वो आर एन काओ के बहुत ज़्यादा करीबी थे। आर एन काओ के सेकंड इन कमांड उस समय जो हुआ करते थे, जो कि सीनियर ऑफिसर रॉ के के शंकरन नायर, जिनको आर एन काओ का एक तरह से नंबर टू भी कहा जाता है, के शंकरन नायर भी लगातार मलिक की जो गतिविधियां थी उन पर नज़र रख रहे थे, उनको भी इनकी गतिविधियां जो थी वो अच्छी नहीं लगती थी। मार्च सेवेंटी, 1975 की बात बताते हैं कि मार्च 1975 में जब आर एन काओ एक विदेश यात्रा पर थे, वो भारत में नहीं थे, तब के शंकरन नायर ने सिकंदर मलिक को रॉ के एक सेफ हाउस में एक महिला के साथ पकड़ा था। उन्हें रंगे हाथ वहाँ पे उस महिला के साथ इन्होंने पकड़ा था। उसके बाद में इन्होंने ये आगे प्रपोजल दिया था कि इस, इस इंसिडेंट के बाद के सिकंदर लाल मलिक को बर्खास्त कर दिया जाए, इनकी सेवा से हटा दिया जाए, लेकिन ऐसा कुछ आगे हो नहीं सका। मलिक को इसके बाद यूएस भेजा जाता है, इनको न्यूयॉर्क भेजा जाता है और न्यूयॉर्क में जाके एक इंडियन मिशन पर गए हुए थे सिकंदर लाल मलिक। यहाँ पे अपनी फॉरेन पोस्टिंग पे रहते हैं। तीन साल का करीबन कार्यकाल था, ये वहाँ पे तीन साल तक फॉरेन पोस्टिंग पर रहते हैं और इसके बाद इनको भारत वापस लौटना था, लेकिन इन्होंने लगातार दो बार एक एक साल का एक्सटेंशन मांगा अपनी सर्विस में। करीबन दो साल तक ये एक्स्ट्रा वहाँ पर रहे एक्सटेंशन लेके, अपने पर्सनल रीजन, रीजंस बताए, अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स कुछ बताई कि वो वहाँ से नहीं आ सकते हैं अभी। इसके तहत सिकंदर लाल मलिक न्यूयॉर्क में रहते रहे, दो साल और एक्सटेंड किया, पाँच साल पूरे हो चुके थे इनको वहाँ पे। इसके पीछे इनका जो रीज़न था वो बाद में पता चला कि ऐसा इन्होंने क्यों किया था। दरअसल ये यूएस का ग्रीन कार्ड लेना चाह रहे थे और वहाँ पे इसलिए इन्होंने अपना जो दो बार एक्सटेंशन, जो एक्सटेंशन था वो लिया था। पाँच साल पूरे होते हैं और ये इसके बाद भारत आते हैं, भारत आते हैं। भारत आए रॉ के अपने हेडक्वार्टर में दिल्ली में, और दिल्ली आते ही इन्होंने रिटायरमेंट के लिए मांग कर दी, अपने सेवानिवृत्ति के लिए मांग कर दी। यहाँ पे रिटायरमेंट इनको मिलते ही जो सिकंदर लाल मलिक थे वो अचानक से यूएस चले जाते हैं और यूएस में जाके अपना पूरा बसेरा जमा लेते हैं, वहाँ पे रहने लगते हैं। ये जानते हुए भी कि सत्रह साल तक ये शख्स, ये ऑफिसर रॉ के चीफ आर एन काओ के साथ उनके पर्सनल असिस्टेंट, पर्सनल सेक्रेटरी के तौर पर काम कर चुका है, रॉ की बेहद Khufiya सेंसिटिव जानकारी उनके पास है, ये सब जानते हुए भी भारत सरकार ने उन्हें यूएस में रहने की परमिशन दे दी थी।
इस केस को सिकंदर लाल मलिक के रॉ के अंदर इस तरह से देखा जाता है कि ये वो केस है जिसमें ये एक अधिकारी अचानक से जो इतने बड़े पद पे, जो इतनी सेंसिटिव पोजीशन पे था, रहा है रॉ के अंदर, वो अचानक से यूएस में जाके रहने लगता है, वहाँ पे अपना एक्सटेंशन लगातार उन्होंने दो बार मांगा दो साल तक। तो ये किस तरह से यहाँ पे पहुँच गए हैं यूएस में और साथ में ये देश को कितना नुकसान पहुँचा सकते हैं, इस तरीके से रॉ के अंदर इस पूरे केस को आज तक देखा जाता है। दोस्तों, आज के इस एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आप लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहते हैं, आपका सपना इस एग्जाम को क्रैक करना, आईएएस बनना, यहाँ पर भारत का best affordable education platform studyiq आपके लेकर आया एक programme P two I prelims to interview इस प्रोग्राम का नाम है और यहाँ पर आपको प्रीलिम्स से लेकर के इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। हैंड रिटन नोट्स मिल जाते हैं, हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश तीनों भाषा में बैचेस मिल जाते हैं, आपको मॉर्निंग बैच, इवनिंग बैच मिल जाता है। अपनी सहूलियत के हिसाब से इनमें से एक बैच चूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे, P2I का भी लिंक मिल जाएगा। और जब आप यहाँ पे P2I का अपना बैच चूज़ करेंगे तो जो आपको सत्तर हज़ार का कोर्स है वो twenty nine thousand nine hundred ninety nine में तीस हज़ार रुपये मिल जाता है, सिर्फ एक कोड लगाने से। ये कोड है वीजे लाइव जो आपको आपकी स्क्रीन, स्क्रीन पर दिख रहा है। वीजे लाइव आप यहाँ पे लगाएंगे, आपको यहाँ पे अपना सबसे बड़ा डिस्काउंट मिलेगा, साथ में अपनी तैयारी को बहुत ज़्यादा मजबूत बनाएंगे। तो जल्दी से जल्दी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, अपना कोर्स सेलेक्ट कीजिए, इस कोड को लगाइए, अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। धन्यवाद। तो इसी कड़ी में अब दूसरा केस है एम एस सहगल का, रॉ के senior field officer M S Sehgal. 1970 से 80 के बीच में एम एस सहगल जो थे वो दिल्ली पुलिस में हेड कांस्टेबल हुआ करते थे, लेकिन इसके बाद इनको आईबी में शामिल किया जाता है। उस समय पर रॉ के एक बहुत ही सीनियर ऑफिसर हुआ करते हैं जीसी सक्सेना, जो बाद में आगे जाके रॉ के चीफ भी बने। जीसी सक्सेना की सिफारिश पर एम एस सहगल को रॉ के अंदर ट्रांसफ़र किया गया था आईबी से। तेज़ी से सहगल रॉ के अंदर अपने प्रमोशंस पाते गए और इसी के साथ में वो सीनियर फील्ड ऑफिसर बन जाते हैं। अस्सी के दशक की शुरुआत में सहगल को अपनी एक फॉरेन पोस्टिंग पर भेजा गया लंदन। ये लंदन जाते हैं और वहाँ पे इनकी जो फॉरेन पोस्टिंग थी वो शुरुआत होती है उसकी, लेकिन वहाँ पे धीरे-धीरे पता चलने लगता है कि जो सहगल थे वो वहाँ पे कई सारी ऐसी एक्टिविटीज़ में शामिल हो चुके थे जो कि किसी ऑफिसर के लिए बहुत ही गलत है। इस तरह से फॉरेन पोस्टिंग पर शामिल होना या कहीं भी आप नॉर्मल पोस्टिंग पर भी हैं तब भी आप ऐसी एक्टिविटीज़ में शामिल नहीं हो सकते। सहगल को यहाँ पे संदिग्ध इसमें पाया गया, इसमें इन्वॉल्व ये पाए गए जुए के अंदर, पेड सेक्स के अंदर, प्रोस्टिट्यूशन के अंदर। ये यहाँ पे इन चीज़ों में शामिल पाए जाते हैं। इसके बाद ये बताया गया कि ये अपनी सारी सैलरी जो थी वो इन्हीं सब चीज़ों पे उड़ाते जाते थे। इसकी वजह से इनके ऊपर जो कर्जा था वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया। लंदन में रहते हुए ही मिस्टीरियसली इनकी जो वाइफ थी एम एस सहगल की, उनकी भी डेथ हो जाती है। और इसके बाद इन्होंने इनकी वाइफ की डेथ के बाद में जितना ही कर्जा था वो सब चुकाया और इनकी जो पूरी कार्यकाल जो था फॉरेन पोस्टिंग का, तो ये वहाँ पे लंदन पे अपना जो कार्यकाल था उसको कंप्लीट करते हैं और साथ में यहाँ पे अब ये 1983 में भारत वापस आते हैं। ये भारत वापस आए, इस समय पे जीएस, जो जीसी सक्सेना थे वो रॉ के चीफ बन चुके थे। लेकिन इसके बाद अचानक एक दिन हुआ क्या कि जब ये वापस आए भारत, एक दिन अचानक से एम एस सहगल अपने घर से गायब हो गए। किसी को इनके बारे में कुछ पता नहीं चला बहुत लंबे समय तक।
सब लोग ये सोच रहे थे कि कहीं पे चले गए हैं, कहाँ पे हैं, किसी को कोई भनक, कोई जानकारी नहीं थी। लेकिन जब बाद में छानबीन की गई तो और रॉ ने अपना सारे इंटेल्स, अपने जो एजेंट्स हैं उनको एक्टिव किया, तब ये पता चला कि इनको लंदन में ही देखा गया है दोबारा। एक बार फिर से लंदन में देखे जाते हैं और साथ में यहाँ पे ये भी देखा गया कि ये बहुत ही ऐशो आराम से अपनी ज़िंदगी लंदन में बिता रहे थे। ताज्जुब की बात इस पूरे केस में ये है सहगल के कि सहगल ने ना तो अपनी रॉ की उस पोस्ट से, ना तो वहाँ से रिज़ाइन किया था, ना ही इन्होंने रिटायरमेंट की मांग की थी, ना रिटायरमेंट की मांग की, ना ही अपनी पोस्ट से रिज़ाइन दिया, बल्कि एक ऐसे ऑफिसर की तरह ये लंदन में उस समय तक चले गए थे, रह रहे थे वहाँ पे, जो कि रॉ की सर्विस में था, जो रॉ में लगातार सर्विस में थे। इसके हिसाब, इसके बाद भी ये यहाँ पे गायब हो चुके थे। ये बड़ी बात थी यहाँ पे कि वो कौन से ऐसे लिंक्स थे सहगल के जिन्होंने उन्हें लंदन जाने के लिए एक तो उनकी मदद की और दूसरी बात उनके कभी वापस लाने का भी भारत सरकार ने भी कोई प्रयास नहीं किया। अगला केस है रॉ के असिस्टेंट डायरेक्टर रहे आर एस सोनी का, मेजर आर एस सोनी। इस केस को रॉ में सस्पिशन का और शक का सबसे ज़्यादा दिलचस्प केस माना जाता है। हुआ कुछ ऐसा था कि एम एस जो आर एस सोनी थे, मेजर आर एस सोनी, ये फॉर्मर डिफेंस ऑफिसर थे। आर्मी से रिज़ाइन करने के बाद में इन्होंने रॉ के अंदर असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम करना शुरू किया था और रॉ में ये सबसे सेंसिटिव डेस्क जो मानी जाती है, पाकिस्तान डेस्क, वहाँ पे काम कर रहे थे। लंबे समय तक इन्होंने वहाँ पे काम किया है। लेकिन आर एस सोनी की एक्टिविटीज़ को देखते हुए और कई समय तक जब इनके काम को देखा गया, सर्विलांस उसका रॉ के ऑफिसर्स ने, एजेंट्स ने किया, तो यहाँ पे ये पाया गया कि इनके ऊपर अधिकारियों को शक होने लगा। यहाँ पे ये देखा गया कि जब रॉ की काउंटर intelligence यूनिट सीआईयू ने, तो सीआईयू ने जब यहाँ पे निगरानी की तो ये देखा इसमें निगरानी में कि जो आर एस सोनी है, मेजर आर एस सोनी, ये दिल्ली के अंदर कई सारे आईएसआई एजेंट्स को कई सारी क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन पास कर रहे थे। दिल्ली के अंदर रॉ के अंदर काम करते हुए ये आईएसआई एजेंट्स को पाकिस्तान डेस्क पर काम करते हुए कई सारी क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन दे रहे थे। यहाँ पे जब ये देखा गया कि इस तरह की उनको उनको उस शक के दायरे में रखा जा रहा है और इसके बाद में इनको संदेह हुआ आर एस सोनी को कि इनकी निगरानी की जा रही है, तो एक दिन अचानक से अपने घर से आर एस सोनी गायब हो जाते हैं और गायब हो गए। इसके बाद में इनका कई दिनों तक कुछ भी पता नहीं चला, करीबन दो तीन महीने निकल गए, कुछ भी पता नहीं चल रहा। रॉ इसके बाद भी लगातार इंक्वायरी कर रही है, इन्वेस्टिगेशन कर रही है, लेकिन तीन महीने बाद तक आप ये देखिए कि इन तीनों महीनों में आर एस सोनी के जो अकाउंट थे, जो उनकी सैलरी थी रॉ में, वो उनकी अकाउंट में उनकी सैलरी लगातार तीन महीने तक जाती रही, जब भी जब तक वो अपनी ड्यूटी से एबसेंट थे उसके बावजूद। यहाँ पे इनके अकाउंट में इनकी सैलरी पहुँचती रही तीन महीने तक, छानबीन चली कि कहाँ पे। बाद में इन्वेस्टिगेशन जब की गई तब पता चलता है कि सोनी बिना रॉ से रेजिग्नेशन दिए, बिना रिजाइन किए, बिना परमिशन के कनाडा पहुँच चुके हैं और ये कनाडा में जाके रहने लगे थे। इसके बाद ये कभी यहाँ पे वापस नहीं आए।
ये केस अपने आप में एक इतना बड़ा सवाल खड़ा करता है कि जब इतनी सेंसिटिव डेस्क पर, इतनी सेंसिटिव पोजीशन पर मेजर आर एस सोनी काम कर रहे थे रॉ के अंदर, उनको सर्विलांस में रखा गया था क्योंकि वो आईएसआई के साथ जो क्लासिफाइड इन्फॉर्मेशन को पास कर रहे थे, उसके बिना पर, उसके आरोप में उनको जब सर्विलांस में रखा गया था, इसके बावजूद वो कैसे यहाँ से निकलते हैं और कनाडा पहुँच जाते हैं। ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो कि रॉ के इतिहास में हमेशा बना रहेगा और साथ में ये रॉ से और बाकी intelligence agencies से पूछा भी जाता रहेगा। किस तरह से एक ऐसा ऑफिसर जो आईएसआई के साथ में अगर इंफॉर्मेशन पास कर रहा है तो वो कैसे यहाँ से भारत से निकल के कनाडा पहुँच जाता है। ये एक और केस था। इसी के साथ अब अगला केस जो है ये आप सुनिएगा, रॉ के senior field officer Ashok Sathe का। ये पहला केस था जिसमें सीआईए ने एक तरह से किसी रॉ के अधिकारी को यूएस में बसाया था। यहाँ से वो उसको लेके गए, बचा के निकाला और साथ में वहाँ पे यूएस में जाके उसको बसा भी दिया। अशोक साठे रॉ के चाइना डेस्क में काम करते थे। चाइना डेस्क में काम करते करते इन्होंने लंबे समय तक यहाँ काम किया और इसके बाद इन्हें इनकी पहली फॉरेन पोस्टिंग पर भेजा जाता है मंगोलिया के उलान बटोर में। ये मंगोलिया के उलान, उलान बटोर में एक इंडियन मिशन पर गए हुए थे और वहाँ से इनका ट्रांसफ़र कर दिया जाता है ईरान में, ईरान के खोरम शहर में। तो खोरम शहर में इनका ट्रांसफ़र कर दिया गया। अब जब ये ईरान में रह रहे थे तो अशोक साठे के कुछ सीनियर्स ने ये देखा, ये पाया कि ये सीक्रेट फंड्स में से पैसा निकालते थे और फर्जी एजेंट्स को और एंटरटेनमेंट एक्टिविटीज़ के जो बिल्स हुआ करते थे उनको भरते हुए इनको पकड़ लिया। जो इनके सीनियर ऑफिसर्स थे उन्होंने ये देखा कि ये सीक्रेट फंड में से पैसा निकालते हैं एंटरटेनमेंट एक्टिविटीज़ के लिए और फर्जी एजेंट्स का कुछ अपना पूरा एक, एक एक्सपेंडिचर का बजट बता के वहाँ से ये पैसा लगातार निकाल रहे हैं। जब इस बात का सीनियर्स ने विरोध किया तो ईरान में ही ये अपने जो सीनियर्स थे जो तेहरान में उस समय पोस्टेड थे उनसे लड़ चुके, ये लड़ पड़े वहाँ पे उनसे और इन्होंने उनसे झगड़ा कर लिया। लेकिन इसी के बाद जब इनके खिलाफ एक्शन लिया गया रॉ के द्वारा तो इनको रॉ के हेडक्वार्टर दिल्ली वापस बुला लिया गया। इनको आदेश दे दिया गया था कि आपको अब भारत वापस आना है बीच पोस्टिंग में। लेकिन ईरान से निकलने से पहले जो अशोक साठे का खोराम शहर में ईरान के जो इनका दफ्तर हुआ करता था, ऑफिस था, वहाँ पे इन्होंने निकलने से पहले आग लगा दी, अपने पूरे दफ्तर में आग लगा दी। और इसके बाद में रिपोर्ट ये भेजी रॉ के पास में कि एक शॉर्ट सर्किट हुआ है जिसकी वजह से सारे के सारे जो इनके रिकॉर्ड्स हैं, जो सारी कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन थी, जो Khufiya इन्फॉर्मेशन भी इनके पास में थी, जो इनके खुद के दस्तावेज थे, ये सारे के सारे जल चुके हैं वहाँ पे। इसके बाद ये भारत वापस आते हैं। भारत वापस आए तो इनके ऊपर, क्योंकि ये वहाँ पे अपने जो सीनियर थे उनके साथ भी इन्होंने झगड़ा किया था और ये सब जो आग लगी थी इसके चलते इनके ऊपर डिपार्टमेंटल इंक्वायरी बिठाई दी बिठा दी जाती है। इंक्वायरी बिठाई गई, इसका विरोध करते करते हुए अशोक साठे ने रिज़ाइन दे दिया। इन्होंने कहा कि मैं रिज़ाइन देता हूँ क्योंकि मेरे ऊपर गलत आरोप लगाए जा रहे हैं। रिज़ाइन करते ही यहाँ से रॉ ने, जब इनके ऊपर इंक्वायरी लगातार चली रही थी, रिज़ाइन करते ही यहाँ पे रॉ को पता चलता है इनके, जब इंक्वायरी की गई कि इनका सीआईए के साथ में ईरान में ये काम कर रहे थे और वहाँ पे कई सारी इन्होंने Khufiya जानकारी सीआईए को दी है रॉ की। लेकिन जैसे ही इन्होंने यहाँ रिज़ाइन किया था तुरंत बाद इनके पास में ग्रीन कार्ड आ चुका था और इसके बाद में ये निकल के भारत से कैलिफोर्निया पहुँच जाते हैं।
ये यूएस पहुँच जाते हैं और वहाँ पे जाके ये रहने लगते हैं। और ये पहला ऐसा केस माना गया पूरा रॉ का कि जब सीआईए ने किसी रॉ एजेंट को अपने साथ मिलाया था और इसके साथ में बाकायदा उसे भारत से निकालने में मदद की और बाद, बाद में उसको अपने देश में वहाँ पे जाके बसाने में भी मदद की। तो ये एक ऐसा बड़ा केस था, अपने आप में ये पहला केस है कि जो इस तरह का कभी रॉ के इतिहास में हुआ हो। ऐसे कई सारे मामले रॉ के सीनियर ऑफिसर्स के आते रहते हैं, लगातार समय समय पर सामने आए हैं पिछले कुछ सालों में भी। लेकिन बड़ी बात यह है कि इन सब के खिलाफ जब तक इंक्वायरी की जाती, जब तक इनके ऊपर कोई एक्शन लिया जाता, ये लोग या तो देश छोड़कर, भारत छोड़कर चले गए थे या तो कहीं ना कहीं गायब हो चुके थे। हम सभी ये जानते हैं कि रॉ के अंदर, आर के अंदर कई सारे आईपीएस ऑफिसर्स को रिक्रूट किया जाता है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट्स भी होती हैं। और इस समय पर एक ऑफिसर के सामने जो सबसे बड़ा एक जिम्मेदारी होती है वो यही होती है कि सीक्रेसी के साथ अपनी नेशनल ड्यूटी को निभाना। लेकिन इस बीच में काम करते समय आपके सामने कई सारे ऐसे ऑफर्स आते हैं, कई सारी ऐसे सिचुएशन में आपको डाला जाता है जब आपके सामने corruption, anti departmental activities, anti India activities के लिए कई बड़े आपको ऑफर दिए जाते हैं। आपको ऐसे ऑफर्स मिलते हैं जिनसे आप ऐसा आपको सिचुएशन बना दी जाए कि आप जिनसे ना ना कर सकें। लेकिन इस समय आपको आपके सामने जो कई सारे ethical डिलेमा आपके जो माइंड में आते हैं वो इस तरह के होते हैं कि जहाँ पे एक तरफ इंटीग्रिटी होती है, दूसरी तरफ डिसऑनेस्टी होती है। आपको हमेशा अपनी इंटीग्रिटी को बनाए रखना है, अपनी इंटीग्रिटी को प्रायोरिटी पर रखना है। ethical डिलेमा इस तरह के भी होंगे कि आपकी तरफ एक तरफ आपको दिखेगा नेशनल ड्यूटी है, दूसरी तरफ करप्शन है, आपको इस सिचुएशन में डाल दिया जाता है। लेकिन आपको अपनी नेशनल ड्यूटी को हमेशा ध्यान में रखना है, उसको सर्वोपरि रखना है। ethical डिलेमा इस तरह के भी होंगे कि आपको एक तरफ आपकी सीक्रेसी है, आपकी डिपार्टमेंट का जो प्राइवेसी है वो है, दूसरी तरफ आपको चीटिंग के लिए बोला जा रहा है, आपको हो सकता है हनी ट्रैप में फंसा लिया गया है या आपको ब्लैकमेल किया जा रहा है, फैमिली के लिए आपको आपकी आपके लिए धमकियां दी जा रही हैं। लेकिन ऐसी सिचुएशंस में आपको ऐसे कदम उठाने हैं जो आपके डिपार्टमेंट के लिए, आपके देश के लिए गलत ना हो। आपके लिए सीक्रेसी बना के रखना बहुत ज़रूरी है। ऐसे कई सारे केसेस पहले भी सामने आए हैं कि जब कई ऐसे ऑफिसर्स निकले हैं सामने जिनको ब्लैकमेल किया जा रहा है या जिनको कोई ऑफर बढ़ा दिया जा रहा है, तो ऐसी सिचुएशंस में उन्होंने क्या किया है, उन्होंने अपने सीनियर्स को इसके बारे में बताया है। इसके बाद सीनियर्स ने उनकी या तो पोस्टिंग जिस जगह पे वो हैं जहाँ पे उन्हें ट्रबल किया जा रहा है वहाँ से दूसरी जगह कर दी है, या फिर उन्हें हेडक्वार्टर बुला लिया है। इस तरह के भी केसेस सामने आए हैं। तो आपको इस तरह से अपना पूरा ये काम करना है कि आपकी जो नेशनल ड्यूटी है वो आपकी प्रायोरिटी पर रहे, आपकी इंटीग्रिटी प्रायोरिटी पर रहे। तो ये सारी सिचुएशंस हैं जो एक ऑफिसर को अपने कार्यकाल के दौरान देखनी पड़ती हैं और इन्हीं से रिलेटेड आज ये पूरा एपिसोड था कि किस तरह से ये जो केसेस हुए हैं रॉ के अंदर, भारत की Khufiya एजेंसी के अंदर, कि किस तरह से बड़े-बड़े ऑफिसर्स अपने पदों के बहुत ही सेंसिटिव केसेस जो टास्क पे थे वो अचानक से गायब हो गए। क्यों गायब हो गए? क्योंकि वो कहीं ना कहीं या तो उन्होंने अपने आप को जो उनका एक तरह से कहा जाए उनका ऑफर जो उन्हें दिया गया उसको एक्सेप्ट कर लिया, और या तो वो अपने देश के साथ गद्दार निकल गए, डिसऑनेस्ट हो गए।
तो इस तरह का काम कभी भी करना नहीं है और यही आज मकसद था आपको इस एपिसोड के थ्रू बताने का। उम्मीद है आपको एपिसोड पसंद आया होगा। ऐसे और भी एपिसोड्स, ऐसे और भी टॉपिक्स हम आपके लेकर आते रहेंगे। नीचे इस बॉक्स, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस वीडियो के कई सारे लिंक्स मिल जाएंगे कोर्सेज के, यूपीएससी, सीएससी के, studyiq के। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ अपना कोर्स को अपने अकॉर्डिंगली सिलेक्ट करना है। यहाँ पे वीजे लाइव कोड लगाना है और साथ में आपको यहाँ बहुत बड़ा डिस्काउंट मिलेगा, अपनी तैयारी को बहुत मजबूत बनाएंगे। साथ ही हमारी इस सीरीज़ के करीबन सत्तर एपिसोड हो चुके हैं, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, सारे एपिसोड्स आप देख सकते हैं। आगे आने वाले और भी टॉपिक्स हम आपके लेकर आते रहेंगे, अपने भी टॉपिक्स हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।